तो आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको सिखाएंगे, अगर आप tata neu application का यूज करते हैं और अगर आप tata neu application के अंदर एक अपना mobile recharge करना चाहते हैं या अपने फ्रेंड का mobile recharge करना चाहते हैं तो कैसे आप कर पाएंगे। मैंने एक ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था, उसमें मैंने आपको बताया था अकाउंट कैसे बनाते हैं और उस वीडियो में मैंने आपको बताया था mobile recharge कैसे करेंगे। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए, तभी आपको पता चलेगा कि mobile recharge कैसे करते हैं tata neu app application से। तो सबसे पहले आपको अपना tata neu application open कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा टाटा पे, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप टाटा पे पर क्लिक करेंगे, आपके सामने यहाँ पर आपके सामने इस तरह का पेज आ जाता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पाएंगे। तो अगर आप mobile recharge करना चाहते हैं तो mobile recharge करने के लिए आपको यहाँ पर पे बिल का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपको नहीं मिलता है तो आप यहाँ से बैक आएंगे। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है पे बिल, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट कर लेना है। वेट करने के बाद आपके पास एक नया पेज ओपन हो जाएगा, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ हमारे पास इस तरह का पेज यहाँ पर आ जाएगा, जैसा कि आप देखेंगे। अब यहाँ पर आपको मिल जाता है recharge और यहाँ पर मिल जाता है mobile प्रीपेड, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको अपना mobile नंबर डाल देना है, जिस mobile नंबर पर आप recharge करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर अपना mobile नंबर फिलअप कर देते हैं। पर अपना mobile नंबर फिलअप कर दिया है। अब यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है। जैसे आप यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे और यहाँ पर आपको अपना सर्विस प्रोवाइडर सेलेक्ट कर लेना है कि हमारा हमारा जियो का सिम है तो हम यहाँ पर अपना जियो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद अपना ईस्ट सेलेक्ट कर लेना है, तो हम यहाँ पर नीचे आएंगे और अपना हम यूपी ईस्ट सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपके सामने इस तरह का आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको मिलेगा व्यू प्लान, आप इस पर क्लिक करेंगे और जिस प्लान का आप recharge करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे हैं। ये पच्चीस रुपये का, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। हमारा यहाँ पर पच्चीस रुपये का सेलेक्ट हो चुका है, हमें दो जी बी डेटा मिल जाएगा। उसके बाद प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं थोड़ा सा वेट करेंगे, हमारे पास इस तरह का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो आप कुछ भी नहीं करेंगे और ऐड बिल टू कार्ड पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका देखने को मिल जाएगा पूरा बिल और उसके बाद यहाँ पर मिलेगा प्रोसीड, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना होगा, आपके सामने इस तरह का यहाँ पर पेज आ जाएगा और यहाँ पर आपको बताया जाएगा पेमेंट मेथड, यानी कि आप अभी अपने tata neu application से आप अपने कार्ड से पेमेंट कर पाएंगे, जैसे ओनली ट्रांजैक्शन यानी कि अपने यूपीआई पिन से नहीं कर पाएंगे, यूपीआई आईडी से नहीं कर पाएंगे। इसके अंदर अभी यहाँ पर ऐड नहीं किया गया है कि यूपीआई आईडी से अपना पेमेंट कर पाएँ। यहाँ पर आप अपने वीज़ा कार्ड से, मास्टर कार्ड से, एमएक्स से और रुपे से एंड मेट्रो कार्ड से आप यहाँ पर पेमेंट कर पाएंगे। तो हमारे tata neu में अभी तक कोई भी कार्ड मैंने ऐड नहीं किया है। अब हम यहाँ पर अपना कार्ड ऐड कर लेंगे। कार्ड ऐसे ऐड किया जाता है वो मैं आपको यहाँ पर सिखा देता हूँ। तो यहाँ से हम इसे बैक करेंगे। कार्ड ऐड करने के लिए आपको यहाँ पर मिल जाता है टाटा पे, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर मिल जाता है कार्ड और यहाँ पर न्यू, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपने कार्ड यहाँ पर ऐड कर पाएंगे। जो भी आपका कार्ड है, जैसे रुपे या दोस्तों आपके पास मास्टर कार्ड है तो अपने एटीएम कार्ड नंबर यहाँ पर डालेंगे, उसका मंथ और एक्सपायरी यहाँ पर डाल देंगे और यहाँ पर ऐड पर क्लिक करेंगे कंटिन्यू पर, तो आपका यहाँ पर कार्ड ऐड हो जाएगा। उसके बाद आसानी से आप tata neu एप्लीकेशन से रिचार्ज कर पाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।